सर हम लोगों का GST में एक चैप्टर है बच्चे supply का, और supply कितने मार्क्स का आ जाता है बच्चे? ये आप कह सकते हो कि ये फाइव मार्क्स का आ जाता है। वैसे तो इसमें अच्छा खासा कॉन्सेप्ट्स होते हैं और बड़ा इंपॉर्टेंट है, बट देखा गया कि कभी-कभी हो सकता है मिस भी हो जाए, मतलब पेपर में तुम्हें ना दिखे, बट स्टिल मैं ये चीज बोलूँगा भाई पाँच नंबर आने के चांस तो पूरे पूरे होते हैं, मतलब थ्रू एनी मोड कहीं ना कहीं से तुम्हें ये चैप्टर से डिटेलिंग मिल जाएगी। तो supply चैप्टर जो है वो दो सेक्शंस करने हैं बेटा हम लोगों ने, section seven and section eight. Section eight बहुत ही छोटा सेक्शन था, याद है आपको, mix supply and composite supply?
Yes sir.
हाँ ठीक है, लेकिन पहले मैं कौन सा सेक्शन करा रहा हूं आपको? पहले मैं करा रहा हूं सेक्शन सेवन। तो आइए शुरू करते हैं सेक्शन सेवन को। अगर मैं सेक्शन सेवन की बात करूं तो सेक्शन सेवन में ना सबसे पहले होता है सेवन वन। आपको सेक्शंस को थोड़ा इस चैप्टर में अगर मैं बाइफर्केट कर रहा हूं तो याद होने चाहिए। तो technically it is seven one A, seven one B, seven one C. आपको ध्यान है ये seven one A B C, उसके बाद सेवन वन ए, then उसके बाद हम देखेंगे seven subsection two, seven subsection three भी है बट वो अपने लिए रेलेवेंट ऐसा कुछ है नहीं। तो आइए सेवन वन ए। सर इस चैप्टर के अंदर हम लोगों को क्या देखना होता है बेटे? इस चैप्टर में कोई कैलकुलेशन नहीं है, कुछ नहीं है, सीधी सी बात है। आप मुझे बताइए GST कब लगता है? कह सकता हूं जब अगर आप supply करते हो, आप बड़े बच्चे हो, आप समझते हो ना GST लगता है जब आप supply करते हो, कह सकता हूं? करेक्ट। तो बेसिकली हम लोगों को ये डिसाइड करना है इस चैप्टर के अंदर कि सर अगर ये चीज supply है, जैसे अगर मैं तुम्हें कोई सर्विस दे रहा हूं तो this is provision of service, अगर ये supply है तो भाई साहब GST लगेगा, अगर ये supply नहीं है तो GST नहीं लगेगा। तो आप मुझे बताइए सरकार क्या चाहेगी कि हर चीज को supply बोले या supply ना बोले?
बोले सर।
Supply बोले।
supply बोले, ठीक है।
बोले।
एंड इंसान ये चाहता है, हर कोई जो सप्लायर है वो कहेगा नहीं जी मैंने तो कुछ supply नहीं करी, ठीक है। तो इसी चीज पर, हाँ जी ठीक है, एक बार देख लेंगे शिवानी जी, ठीक है, उसके अंदर कोई ऐसा रेलेवेंट नहीं होगा इसलिए मैंने नहीं लिखा उसको, ठीक है। तो बेसिकली supply है या नहीं है, इस चीज पर पूरा का पूरा ये चैप्टर चलेगा आपका, ठीक है। अच्छा तो अब मैं बोलना स्टार्ट कर रहा हूं, आइए एक बार देखते हैं। सर supply का मतलब क्या होता है? तो सरकार ने ना supply का मतलब सेक्शन सेवन में लिखा हुआ है और उस मतलब को इतना बड़ा बना रखा है क्योंकि supply को क्या बोला है बेटे सरकार ने, supply इंक्लूड्स, इंक्लूड बोले तो बहुत ही इंक्लूसिव लेवल पे डेफिनेशन है। तो उसके बाद सरकार ने बोला all forms of supply, और ये क्या हो गया भाई, supply इंक्लूड्स supply. हाँ, तो उन्होंने बताया सेल। आप मुझे बताएंगे सेल का क्या मतलब होता था? हम वर्बली थोड़ा सा डिस्कस करते जाएंगे। सेल के अंदर क्या मैं कह सकता हूँ ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है, टाइटल ट्रांसफर हो जाती है।
Yes sir.
Yes sir.
तो सेल का मतलब आपको बुक के अंदर पूरा मिलेगा, पर मैं वर्बली बोलूंगा, पर आप उसको पढ़ेंगे आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। मैं वो वर्ड सारे बोल रहा हूं जहां पर आप कहीं पे भी अटकोगे, मैं सारी चीजें बोलूंगा। ऐसा नहीं होगा कि मैं कहीं पे वन परसेंट भी छोड़ रहा हूँ। सेल के अंदर क्या होता है, मान लो मैंने आपको ये टॉय है, मैंने आपको ये भेज दिया, अब आप उसके मालिक बन गए हैं, that is sale. What is transfer? What is the difference between sale and transfer?
Sir ownership same रहती है, ओनरशिप नहीं जाएगी।
Exactly, transfer होता है बेटा, जैसे मान लो ये मेरे वेयर हाउस में पड़ा है, मैंने इसको शोरूम में भेज दिया, तो कह सकता हूँ इसको ट्रांसफर बोल सकता हूँ? यस, ठीक है। तो क्या ट्रांसफर के अंदर टेक्निकली मैंने बेचा नहीं है, टाइटल हैज नॉट ट्रांसफर्ड, पर फिर भी उसको क्या बोल रही है सरकार कि वो supply हो सकता है। एक्सचेंज क्या होता है बेटा, मैंने आपको ये टॉय दिया, आप मेरे को अपनी वॉच दे दो, तो बेसिकली हम लोगों ने एक्सचेंज कर लिया। अच्छा, एक्सचेंज और बार्टर में क्या फर्क होता था?
सर एक्सचेंज में मनी भी कर सकते हैं और बार्टर में सिर्फ आइटम्स होते हैं, गुड्स होते हैं मतलब।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। तो यहां पर तो बार्टर में तो सिर्फ और सिर्फ गुड्स होते थे, और यहां पर एक्सचेंज में क्या हो सकता है, गुड्स प्लस मनी। क्यों जी, क्लियर है एकदम?
Yes sir.
Sir lease rental बेटे किराए पर दे रहा हूं, इनफैक्ट डिस्पोजल उसको भी सरकार supply के अंदर लाना चाह रही है। ये बात आपको पता ही है, आप कोई छोटे बच्चे तो अब रहे नहीं। मुझे बताइए कोई दिक्कत यहां तक पहले?
No sir.
No sir.
लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, तो मैं अगर सेल पकड़ता हूं, सेल किस चीज की होनी चाहिए? कहने से गुड्स की या फिर सर्विसेज की, गुड्स या फिर सर्विसेज। आप अगर देखेंगे सेल ऑफ गुड्स और सर्विस किसको सेल करनी है, बाय अ टैक्सेबल पर्सन, पैसा इन्वॉल्व होना चाहिए और आपका वो बिजनेस होना चाहिए। मुझे बताइए, मैं आपको अगर ये अभी सिजर बेचता हूं, आप ये सारे पॉइंट एनालाइज करके बताइएगा, मैं आपको दस रुपए की सिजर बेच रहा हूं, क्या ये supply है कि नहीं है?
नहीं है।
नहीं है।
नहीं है सर।
सर सिजर क्या
ये course of furtherance of business नहीं है इसीलिए।
सर गुड्स नहीं है? सिजर गुड्स तो है, है ना, गुड्स तो है। टैक्सेबल पर्सन, मान लो मैं GST में रजिस्टर्ड हूं, मैं टैक्सेबल भी हूं और मैंने आपसे पैसा भी लिया हुआ है, लेकिन क्या ये मेरा बिजनेस का एसेट है?
नहीं सर।
नहीं। अब आप यही केस मान के चल लीजिए, अगर ये EDU-JUNCTION की सिजर होती, वहां पे पड़ी हुई है ना, देख रहे हो स्टेपलर के साथ सिजर पड़ी होती है, अगर मैंने आपको वो बेची होती तो क्या वो supply होता?
Yes sir.
no.
Yes sir.
Yes sir.
होता सर।
होता, होता, होता बॉयज एंड गर्ल्स होता। आप ये मत सोचिए मैं जिसमें डीलर हूं वो है, इवन कैपिटल गुड्स पे भी तो GST है ना बेटा।
समझ रहे हो?
यस सर, वो होता।
हाँ, अब सपोज करो मेरे घर में जो एसी लगा हुआ है, ठीक है, मैं आपको वो बेच रहा हूँ, क्या वो supply है? पैसे में बेच रहा हूँ?
नो सर।
नहीं है। लेकिन अगर Institute का एसी बेचूँगा तो
No sir.
है सर।
वो है,
तो है।
है sir.
क्योंकि आप ये चीज समझना, सिर्फ ये मत सोचो कि सर वो आपके बिजनेस रिलेटेड एसेट्स है। क्या मैं कह सकता हूँ उसमें कंसिडरेशन भी इन्वॉल्व है?
Yes sir.
हाँ, अभी के लिए, अभी आप ये मत बोलना कंसिडरेशन नहीं होती तो क्या, तो आ जाऊँगा उस पर। टैक्सेबल पर्सन, मैं टैक्सेबल पर्सन हूँ, और क्या वो गुड्स है? आपको गुड्स की डेफिनेशन भी पता होगी।
यस.
हाँ ठीक है, क्योंकि गुड्स की डेफिनेशन में क्या क्या था एक बार बताओगे? Goods includes,
Goods means every kind of movable property, sir. Next में claim.
हाँ, all items of movable Property,
Things part of land. Yes sir.
सारी की सारी मूवेबल Property आ जाती है except
Yes sir.
Actionable claim.
Land.
Actionable claim, securities,
Actionable claims,
और मनी एंड सिक्योरिटी को एक्सक्लूड करता है।
money and
बिल्कुल, मनी एंड सिक्योरिटीज को एक्सक्लूड करता है, वेरी गुड, ठीक है। लेकिन हाँ, जो अग्रीड टू बी सेवर्ड होता है, जो attach to land होता है, हाँ, तो वो इंक्लूड होता था, एक्सक्लूड होता था?
ग्रॉस ग्रास स्टॉक we are from part of land. Include sir.
include होता था sir.
Include होता।
include होता था,
Include होता था।
इंक्लूड होता था, ठीक है। तो बेसिकली गुड्स की डेफिनेशन हम लोगों को पता होनी चाहिए। सर्विसेज की डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ था? Anything other than goods,
Other than goods.
Then goods exclude the money and security.
Money and Securities.
हाँ, excludes money and securities but includes use of money and security.
Movement of exchange of currency था।
अगर मैं मनी एक्सचेंजर हूं, हाँ, तो फिर वो इंक्लूड हो जाता। मुझे बताइए क्लियर है यहाँ तक? ये Definition मैंने यहाँ लिखी नहीं हुई है, मैं यहाँ पे इसलिए बात कर रहा हूँ कि आप जब ये चैप्टर करते हैं तो जब आप इस पॉइंट को करोगे तो बिना गुड्स और सर्विसेज की डेफिनेशन के बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते हो, आपको करना ही करना है इधर।
Yes sir.
तो मैं यहाँ पे लिख दूँ एक बार, basically definition of goods and services. और इसके बाद और कौन सी डेफिनेशन थी बेटा? एक कंसिडरेशन होता है ना, कंसिडरेशन की भी एक बार बताओगे कंसिडरेशन की डेफिनेशन क्या होती थी? कंसिडरेशन कैसे?
मनी और काइंड में सर।
Something in return.
हाँ अच्छा, एक बार ना यहाँ पे ना शॉर्ट में एक बार ना एक बार गुड्स की डेफिनेशन तो लिख भी लेते हैं, ठीक है।
Excluding subsidy.
एक बार मुझे बताओगे goods includes every kind of movable,
Movable property.
Movable property excluding land.
Movable property excludes, क्या होता था एक्सक्लूड क्या होता है?
Money and securities.
Action.
Money and security, और includes
Use of money.
Actionable claim.
Actionable claims,
Crops, grass, things attached to land.
बिल्कुल, तो actionable claims, crops, grass, anything that is attached to land which is agreed
To be severed from part of land before supply.
to be severed from land on or before supply. सब बच्चों को गुड्स की डेफिनेशन क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
अगर मैं सर्विसेज की बात करूं तो सर्विसेज होता था अदर देन गुड्स, यही होता है ना, सर्विसेज अदर देन गुड्स, बिल्कुल।
Yes sir.
अच्छा, गुड्स के अलावा उसके बाद क्या लिखा था? Excludes
Money and securities.
money and security. MNS में लिख रहा हूं तो मनी एंड सिक्योरिटी। इंक्लूड्स क्या होता था इंक्लूड्स में?
Use of money and conversion of money, currency.
Use of money, जैसे बैंक्स होता है ना, दे यूज द मनी, है ना। तो और
और एक्सचेंज भी तो होती है,
हाँ जी,
करेंसी एक्सचेंज वाला भी तो यूज था कंसिडरेशन।
एग्जैक्टली, मनी एक्सचेंज वाला, मनी एक्सचेंज। मुझे आप बता दीजिए गुड्स की डेफिनेशन और सर्विसेज की डेफिनेशन क्लियर है?
Yes sir.
अगर मैं बात करूं कंसिडरेशन की, कंसिडरेशन भी यहीं लिखवा दो। कंसिडरेशन कैश में होना चाहिए, काइंड में होना चाहिए,
दोनों में हो सकता है।
दोनों में हो सकता है।
कैसे भी हो सकता था, ठीक है। Consideration can be in cash और काइंड। उसके बाद जो कंसिडरेशन होती है बच्चे, उसके अंदर मैं एक चीज नहीं लेता था।
Subsidy from government.
Government से रिसीव होती है सब्सिडी वो।
Very good, except subsidy from central government और स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि आपको पता है ValueOfSupply के अंदर आता ही नहीं था, है ना। और एक और चीज को एक्सक्लूड करता था, डिपॉजिट्स। इसके ऊपर बोल देता हूं, अगर किसी ने कुछ एडवांस दे रखा है तो मैं उसको कंसिडरेशन में नहीं लेता था। मैं इसको कंसिडरेशन में तब लूंगा जब भी वो उस एडवांस को मैं एडजस्ट करूंगा। जैसे कि मैंने बताया था ना, रेंट एग्रीमेंट है, स्टार्टिंग में मैंने पैसा दे दिया as Deposit,
Yes sir. Yes.
Yes sir.
है ना। तो ये आपकी कंसिडरेशन की डेफिनेशन हो गई, और ये गुड्स की और ये सर्विसेज की। अच्छा सर, ये तीनों डेफिनेशन जब आप करते हो तो उसके साथ ही करनी है। अच्छा, मैं ना टैक्सेबल पर्सन भी मैंने बीच में कभी बोला होगा, बहुत ज्यादा नहीं बोलता था मैं। आप में से किसी बच्चे को टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन पता है?
टैक्सेबल पर्सन होता है,
Registered Liable to pay tax.
हाँ, लायबल टू पे टैक्स, तो आप ये कह सकते हैं any person who is registered, कौन से सेक्शन में, 22 या 24 में। अगर एक इंसान रजिस्टर्ड है अंडर सेक्शन 22, 22 कौन सा था, person liable to be registered,
Liable to
Yes sir.
Yes sir.
और 24 था कंपलसरी रजिस्टर्ड।
Compulsory registration.
Compulsory.
Compulsory registration.
तो मैं चाहे 22 में रजिस्टर्ड हूँ या 24 में हूँ, मैं टैक्सेबल पर्सन हूँ। लेकिन इसके साथ एक चीज और जुड़ जाएगी बच्चे, इसके ऊपर भी एमसीक्यूज या पेपर में आ सकता है। एक इंसान रजिस्टर्ड नहीं है बट वो लायबल टू बी रजिस्टर्ड है, क्या उसको भी टैक्सेबल पर्सन बोला जाता है?
Yes, sir.
Yes sir.
लग जाता
Yes sir बोलेंगे।
एग्जैक्टली। तो मैं इसमें, हाँ, तो मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ, add person not registered but liable to be registered.
Sir.
इसको ये भी किसकी डेफिनेशन में आ जाता है बच्चे? टैक्सेबल पर्सन की। जैसे सपोज करो अगर मैं आपको बोलूं EDU-JUNCTION is a taxable person और not,
not
Yes sir.
Yes sir Taxable
मतलब Yes.
Yes
क्योंकि
Yes sir.
sir.
Liable है।
कौन से पॉइंट से? बिकॉज वी आर रजिस्टर्ड या we are liable to be registered?
Liable liable.
Liable to be registered.
Liable to registration.
Concept, concept के लिए ठीक है बेटे, पर हमारा टर्नओवर एक्सीड नहीं हुआ।
Liable.
Thirty five hundred sir, thirty five hundred.
<laughs> ठीक है, तो ये आपको ना पता है, ये सारी बातें जो है ना बड़ी वैल्यूएबल चीजें बात चल रही हैं। आइए मुझे बताइए, तो अब आपको क्लियर है। And in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस की भी डेफिनेशन दी हुई है, पर वो बड़ी थ्योरेटिकल सी है, उसको आपको रीड कर लेना बस। इसमें बस एक बात ध्यान रखना कि उसमें अगर कोई सोसाइटी अगर अपने मेंबर्स को भी सर्विस देती है ना, तो वो भी उसका बिजनेस होता है। एक बात और ध्यान कर लेना सर, एक सिंगर है, ठीक है, वो बहुत उसने नेम एंड फेम है, बहुत फेमस है, लेकिन उसने ना पेंटिंग करी और उस पेंटिंग को बेच दिया, तो आप बोलोगे सर ये तो उसका बिजनेस नहीं है। बेटा ये वोकेशन है, उसने इंटरेस्ट से करा है, क्या इसके ऊपर भी supply लग जाता है? इसको भी supply बोल दिया जाएगा?
Yes sir. Yes sir लग जाता है।
Yes sir.
बोल दिया जाएगा बेटा, हाँ बोल दिया जाएगा, तो ध्यान रखना, ठीक है।
Yes sir.
तो सेवन वन ए भाई साहब अगर ये कंडीशंस फुलफिल हो गई, यानी कि एक बार अगर मैं बोलूं गुड्स और अच्छा, अगर मैं जो चीज बेच रहा हूँ वो गुड्स ही नहीं है, क्या supply होगा?
नो सर।
नहीं होगा, तो ठीक है। अच्छा, अगर मैं जो चीज बेच रहा हूं मैंने उस पर कंसिडरेशन ही नहीं लिया, जीरो, ये लो भाई,
तो सर हो सकता है बट वो इसमें
तो फिर supply नहीं है सर।
हो सकता है
नहीं होता।
एग्जैक्टली सेवन वन ए के हिसाब से supply होगा वो,
पर शेड्यूल वन देखना पड़ेगा।
नो सर।
लेकिन वो कौन से सेक्शन के हिसाब से supply हो सकता है?
No sir. Schedule one.
Schedule 1 and that is seven one C. तो मैं ये बोल सकता हूं कि कंसिडरेशन जो है इसकी एक एक्सेप्शन है जिंदगी में। इसकी एक्सेप्शन क्या बन गई बेटा?
स्केड्यूल वन यानी कि हम लोगों ने स्केड्यूल वन करा था, बहुत ही जल्द पहुँचने वाला हूँ। स्केड्यूल वन ये कहता है कि भाई साहब अगर कंसिडरेशन नहीं है तो भी हम उसको supply मान लेंगे। याद करो स्केड्यूल वन के अंदर कितने पैराग्राफ होते थे? चार।
चार।
कोई दिक्कत नहीं जी। सेवन वन बी पर आते हैं पहले। सेवन वन बी क्या कहता है? Import of service for
Importation of services.
Consideration. अच्छा जी, कंसिडरेशन, लेकिन इसमें क्या होता है? Whether और not in the course of furtherance, business है या नहीं है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कि कंसिडरेशन तो होनी चाहिए, लेकिन बिजनेस या प्रोफेशन आपका नहीं भी है तो भी कह सकता हूँ सेवन वन बी में आ जाओगे।
Yes sir.
Yes, sir.
Yes. तो अच्छा, अब मैं एक चीज पूछता हूँ सर, मैं कोई चीज इंपोर्ट कर रहा हूँ तो उस पर GST लगता है at first instance? Yes, because because GST is destination based.
Yes, sir.
So if you import service और इफ यू इंपोर्ट गुड्स तो GST लगता है बेटे। अगर मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ सर्विस और अगर उसमें मैं जो भी इंसान बाहर है उसको मैं पे कर रहा हूँ, चाहे वो बिजनेस के लिए हो चाहे ना हो, तो उसको supply बोल दिया जाएगा, GST लगेगा भाई साहब। क्या आपको सेवन वन बी क्लियर है?
Yes, sir.
Yes sir.
एक एग्जाम्पल से क्लोज करता हूँ। मेरे को घर का रेनोवेशन कराना है, मैंने बाहर एक इंसान को पकड़ा, वो आर्किटेक्ट था, मैंने उससे पूरी डिजाइनिंग करी, मैंने उसको पांच लाख रुपए दिए। मुझे बताइए क्या ये supply है कि नहीं है?
Yes sir.
Yes है, सेवन वन बी है।
Yes sir है।
तो क्या मैं कह सकता हूँ ये जो कंसिडरेशन है इसकी जो एक्सेप्शन है, I mean I am sorry, consideration नहीं, कोर्स ऑफ बिजनेस की, यानी कि अगर कोर्स ऑफ बिजनेस मिसिंग भी है तो भी एक केस है जिसमें supply बन जाता है, वो कौन सा हो गया बेटा? सेवन वन बी कह सकता हूं
Yes sir.
इसकी एक्सेप्शन है, तो मैं लिख देता हूं इधर।
सर आप बहुत छोटा छोटा लिखे जा रहे हो अंदर ही अंदर, कैसे पढ़ेंगे?
हाँ, पेपर अभी ऐसे जूम हो जाएगा ना, मतलब मैं चाहता हूं कि, मतलब समझ रहा है ना मैं क्या चाहता हूं, मतलब
नहीं समझ रहे सर।
ठीक है। अब हम आ जाते हैं सर जी हमारे एक मेजर एक्टिविटी पर। देखो भाई, पहले क्या होता था और अभी भी मेजरली क्या होता है यार, अगर मैं तुम्हें सामान बेच रहा हूं और अगर उस पर मैं पैसा नहीं ले रहा, एट फर्स्ट इंस्टेंस बताइए क्या सेवन वन ए के हिसाब से supply है?
No, sir.
नहीं है, because if there is no consideration no supply. लेकिन अगर कुछ केसेस में, कुछ एक्टिविटीज में अगर कंसिडरेशन नहीं भी होगी तो भी supply मान लिया जाएगा। सर हमें बताओ कहाँ लिखी है ऐसी, ऐसी लिखी हुई है बेटा सेवन वन सी के अंदर स्केड्यूल वन। स्केड्यूल वन आपको चार पैराग्राफ्स में बताया जाएगा, पैरा वन टू थ्री फोर। इसमें जो जो एक्टिविटीज लिखी हुई हैं उसमें कंसिडरेशन तो निल है, लेकिन फिर भी उसको supply मान लिया जाएगा। जैसे कि सबसे पहला, अगर ये है, ये मेरे बिजनेस का एसेट है, मान लो सपोज करो, चलो ये मोबाइल है, ये ऑफिस का एसेट है और मैं इसको भी तोड़ देता हूं बेटा, तोड़ दिया बेटा मैंने, तोड़ दिया, मुझे बताइए supply हो गया?
Yes sir.
हो गया।
हो गया सर।
इसको supply मान लिया जाएगा बेटे। कंडीशन क्या होती थी? आई
ITC avail.
ITC है।
अवेल्ड। जैसे सपोज करो कल मैं इंस्टीट्यूट जाता हूं, मैंने एसी के ऊपर आईटीसी बुक करा हुआ है, मैंने सीढ़ी ली, मैंने हथौड़ा लिया, मैंने अपना एसी तोड़ दिया बेटे, मुझे बताइए supply हो गया क्या?
यस सर, हो गया।
यस सर, हो गया।
Yes sir.
हो जाएगा सर।
आप चाहते हैं ऐसा करें हम कल जाके प्रैक्टिकली?
सर हम कर देंगे, आप बोलो बस।
सर बट वैसे देखा जाए जब हमने खरीदा तो supply नहीं हो चुका?
क्या दोस्त?
तो supply कैसे होता है, मतलब ये समझ नहीं आया, क्योंकि हमने तो पहले खरीद ही लिया था, तो supply तो वहां कंसिडर।
देख देख एक चीज समझ कि सरकार को फायदा कब होता था, मैंने तो बताया था ना, जब एंड कंज्यूमर के पास जाता है। देख जब तक जब तक आप अपने घर में एसी नहीं लगाते ना, तेरे को क्या लग रहा है जिस दुकान से तू लेकर आ रहा है उसकी वजह से सरकार को रेवेन्यू हो रहा है?
हाँ जी।
नहीं हो रहा,
नो सर।
नहीं।
क्योंकि टेक्निकली वो तो परचेस करता है और फिर आगे जब देगा तो मतलब समझ रहा है ना बेसिकली, समझ, मतलब एक को एक के लिए लाइबिलिटी बनी, दूसरे को आईटीसी मिल गया, ऐसी चल रहा है ना बार बार चेन में।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो जब तक एंड कंज्यूमर पे नहीं पहुंचता ना, गवर्नमेंट को कोई फायदा नहीं है। अगर एक बिजनेसमैन अपने एसेट को अगर आगे कंज्यूमर को ही नहीं दे रहा तो उसको कोई फायदा नहीं है। यानी कि आप कहीं ना कहीं ये बोल सकते हो कि सपोज कर अगर कैपिटल गुड्स हैं, क्या कैपिटल गुड्स पे सरकार को पहुंचता होगा कुछ?
सर बाद में नहीं।
नो सर, क्योंकि एंड कंज्यूमर।
नहीं पहुंचता, क्योंकि वो कैपिटल गुड्स तो उसने बेचने ही नहीं है,
हाँ जी।
है ना। तो बेसिकली अगर आप उस कैपिटल गुड्स को, तो इसलिए मैं आसान करने के लिए एग्जाम्पल, मैं बेसिकली मिठाई का एग्जाम्पल ले लेता हूं। मिठाई के ऊपर सरकार का नजर है कि जब ये कस्टमर को जाएगा तब मेरे को पैसा मिलेगा, लेकिन अगर सारी की सारी मिठाई गिर गई, सरकार कह रही है मेरे तो GST नहीं आएगा,
हाँ जी सर, वही बात।
तो फिर वो आईटीसी जो क्लेम करा रिवर्स ना,
तो सरकार कह रही है मे बी प्रॉब्लम। हाँ जी,
जो आईटीसी क्लेम करा था वो रिवर्स हो जाएगा ना?
हाँ वो रिवर्स हो जाएगा। बताइए कोई दिक्कत यहां तक? तो पैरा वन के अंदर ना ज्यादा कोई लंबी कहानी नहीं है। परमानेंट ट्रांसफर यानी कि अगर एसेट डिस्ट्रॉय हो गया, कुछ हो गया या डिस्पोजल हो गया, business asset, business asset has not been defined under GST, ये लिखा हुआ है, ठीक है, where ITC has been availed. मेरा आपसे सवाल, अ, ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मॉड्यूल में लिखा है, मैं कोशिश कर रहा हूं जितनी चीजें बोल सकूं। एक बात बताइए, मैंने कोई चीज परचेज करी और वो ब्लॉक्ड क्रेडिट था, मान लो मोटर व्हीकल थी, दैट वाज ब्लॉक्ड और वो डिस्ट्रॉय हो गई, तो कंसिडरेशन तो है ही नहीं, या मैंने किसी को दे दी, फ्री में दे दी,
supply नहीं होगा सर।
नहीं होगा supply सर।
नहीं होगा, क्योंकि बेटा आईटीसी उसके ऊपर बुक होना सबसे मेन कंडीशन है। अगर आपने बुक करा हुआ है तभी होता है। वेरी गुड, आपने एकदम सही आंसर दिया। मुझे बताइए यहाँ तक क्लियर है पहले आपको?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए इसके बाद अब हम आते हैं पैरा नंबर वन हो गया हमारा। Para number two, supply of goods और सर्विस बिटवीन रिलेटेड पर्सन। सरकार कहती है मान लो अगर एक रिलेटेड, सर रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन आपको करनी होगी, डिस्टिंक्ट पर्सन की डेफिनेशन रजिस्ट्रेशन में अब हम कर चुके हैं, ठीक है। तो एक बार मैं बोल दूंगा हल्की फुल्की, एक बार सुनना। अगर आप मेरे रिलेटेड पर्सन हो, रिलेटेड पर्सन में कौन होते हैं? अगर मैं आपका होल्डिंग हूं, मैं आपको बीस परसेंट से ज्यादा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, ठीक है, तो ऐसे करके रिलेटेड पर्सन होता है। इवन फैमिली भी रिलेटेड पर्सन होती है, तो फैमिली के अंदर स्पाउस, चिल्ड्रन, ब्रदर, सिस्टर अगर आ रहे हैं, ठीक है। मान लो मैं आपको कुछ ट्रांसफर कर रहा हूं, ठीक है, और वो रिलेटेड, तो ऐसे मान लेते हैं, मान लो मेरी दुकान में बहुत सारे गुड्स हैं, तो मैं तो दुकानदार हूं, मैं तो बेचता हूं, लेकिन मैंने क्या करा, मेरा कोई रिलेटेड पर्सन आया, मैंने उससे कंसिडरेशन ही नहीं ली। मुझे बताइए, no consideration means no supply, इतने पे खत्म हो रही है क्या बात?
No sir.
No sir.
Supply होगा वो।
para two पैरा टू कहता है अगर आप अपने रिलेटेड पर्सन को supply करते हैं तो इवन if consideration नहीं है तो भी इसको supply मान लिया जाएगा। रिलेटेड पर्सन में एक चीज और बोलना चाहूंगा कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय भी रिलेटेड पर्सन होते थे ना?
Yes sir.
हाँ, तो अब मैं हाँ यहाँ पे बात करता हूँ।
फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर।
बेसिकली एम्प्लॉय जो सर्विस दे रहा है, क्या वो यहाँ पे बात हो रही है? एम्प्लॉय Service दे रहा है?
No sir.
No sir.
नहीं, वो तो आउटसाइड दी एम्बिट है, क्योंकि वो तो स्केड्यूल थ्री में लिखा हुआ है, क्योंकि वो तो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो तो in the course of employment है। तो एम्प्लॉय जो सर्विस दे रहा है मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं आपसे किस चीज की बात कर रहा हूं? मैं आपसे बात कर रहा हूं अगर एम्प्लॉय एम्प्लॉयर पे बात करूं, सपोज करो एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को, आपको प्रोविजन आता है, मैं उस हिसाब से प्रोविजन बना रहा हूं, वॉच गिफ्ट करी है पैंतीस हजार की, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को वॉच दी है, मेरे को बताइए क्या इसको supply मानूं?
No
No sir.
और अगर साढ़े तीन लाख की है तो?
Yes sir.
Yes sir, मान लोगे सर, पचास हजार ज्यादा मान लो।
क्योंकि भाई साहब बिल्कुल, क्योंकि इसमें कंसिडरेशन तो है नहीं, गिफ्ट दी जा रहा है, ठीक है, पहली बात तो गिफ्ट दिया जा रहा है, तो टेक्निकली अगर मैं आपको कुछ दे रहा हूं तो इन रिटर्न जीरो कंसिडरेशन है। तो GST के अंदर क्या लिखा हुआ है, पचास हजार तक का साल का या पर गिफ्ट?
साल का।
साल का।
एग्रीगेट है सर, साल का।
साल एग्रीगेट है। अगर पचास हजार से ऊपर है तो बेसिकली जितना भी पचास हजार से ऊपर है उसको supply मान लिया जाएगा। मुझे बताइए यहां तक कोई दिक्कत?
No sir.
Employer employ पे यही बात थी। अब मैं डिस्टिंक्ट पर्सन की बात कर रहा हूं। डिस्टिंक्ट पर्सन के अंदर क्या था मालूम है? मैं आपको याद दिला देता हूं। एक होता है बेटा ये इंसान और इसकी दो दुकानें हैं बच्चे, यहीं पे बना दूं या अलग बना दूं? इधर बना देता हूं। आप मुझे बताते जाइएगा, इट्स नॉट अबाउट कि मेरे को कोई प्रोविजन बताना है, मैं आपको केसेस बना दूंगा सारे के सारे। ये इंसान है और इसकी एक दुकान है दिल्ली में और दूसरी दुकान भी दिल्ली में है। पहले यूपी ले लेते हैं मान लो, ठीक है। दिल्ली की जो रजिस्ट्रेशन जो होती है वो दुकान की होती है, बंदे की होती है?
बंदे की होती है।
नो,
दुकान की होती है ना सर?
हाँ
वन की होती है सर।
प्लेस की होती है ना?
प्रीमाइस की रजिस्ट्रेशन, हाँ हाँ प्रीमाइस वाइज रजिस्ट्रेशन होती है, zero zero one, zero zero two, है ना।
State wise.
तो बेसिकली मैंने दिल्ली की रजिस्ट्रेशन ले ली तो मैं इसको रजिस्ट्रेशन नंबर वन कह रहा हूं। फिर मैंने यूपी में भी ले ली रजिस्ट्रेशन टू, ऐसे ही बोल रहा हूं क्योंकि बीस लाख से टर्नओवर ऊपर हो गया। कौन सी दुकान का, दिल्ली का, यूपी का है? Total,
total.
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 तो जब, क्योंकि लिमिट जो बीस लाख थी, चालीस लाख थी, दस लाख थी, वो पैन वाइज चलती थी, ठीक है। तो भाई साहब दिल्ली की रजिस्ट्रेशन ली और यूपी की रजिस्ट्रेशन ली। अब मैं आपको कह रहा हूं, ये पहला केस बना दिया मैंने मान लो। अब दिल्ली वाले ने इसको <clears throat> स्टॉक ट्रांसफर करा। स्टॉक ट्रांसफर से ना ऐसे मत सोचना क्या होता है स्टॉक ट्रांसफर, हो सकता है मैंने, हाँ, ब्रांच, ब्रांच टू ब्रांच जा रहा है, वेयर हाउस टू शॉप जा रहा है, वन शॉप टू अनदर जा रहा है, जो मर्जी, ठीक है।
ब्रांच कर दे दिया।
मेरा आपसे सवाल, मैंने कंसिडरेशन कितनी ली है? कंसिडरेशन कितनी है बेटा? निल। तो मुझे बताइए क्या इसको supply माना जाएगा या नहीं माना जाएगा?
Yes sir.
Yes sir, supply.
ये सर माना जाएगा सर।
माना जाए।
Distinct person.
मानेगा।
तो ये supply है कि नहीं है, मैं यहां लिख रहा हूं। दूसरा केस बना लेते हैं सर, एक है दिल्ली में। अच्छा, मैं तो पहले तुम्हें ये बोलना चाहता था कि ये जो दिल्ली वाली है इसको क्या बोला जाता है? कहना है से establishment Of distinct person.
Of distinct person.
और यूपी वाले को भी क्या बोला जाता है?
Establishment of distinct person.
establishment of Distinct person. और इस इंसान को क्या बोला जाता है? Distinct Person.
Distinct sir.
Clear है आपको पहले यहां तक? ठीक है, आइए अब दूसरा केस बनाता हूं एक बार।
Yes sir.
सर एक तो मेरी दिल्ली में रजिस्ट्रेशन है और दूसरी है यूपी में, पर ये ना सर अनरजिस्टर्ड है। ऐसा हो सकता है क्या? हो सकता है। अगर मैं मान लो मैंने एक वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन ले रखी है, दूसरी पे है ही नहीं, या हो सकता है कि दिल्ली से तो मैं जो बेच रहा हूं वो टैक्सेबल है पर यूपी से मैं लिकर बेचता हूं, तो ऐसा हो सकता है ना कि यूपी वाला अनरजिस्टर्ड हो,
हो सकता
Yes sir.
Yes sir.
है ना। तो केसेस तो बन जाएंगे।
Yes sir.
हाँ क्या बोल रहे हो, एक बार बोलो फिर से।
ठीक है, तो बेसिकली क्या तब भी इन दोनों को एस्टैब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन बोला जाएगा? बिल्कुल बोला जाएगा।
यस सर, बोला जाएगा।
आप रजिस्टर्ड हो या नहीं हो इससे कोई डिसाइड नहीं होता that you are establishment of registered person of distinct person और नॉट। क्या मैं कह सकता हूँ इसको भी मैं एस्टैब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन ही बोलूँगा?
Yes sir.
Yes sir.
अब मेरा सवाल आपसे ये है, क्या जब मैं गुड्स यहाँ से इधर मूव करूँगा तो क्या इसको supply माना जाएगा?
Yes sir.
Yes sir,
Yes sir.
Yes sir, माना जाएगा।
मान जाएगा सर।
यस, आंसर इज यस, बिल्कुल माना जाएगा, क्योंकि स्टेट टाप रहे हैं गुड्स तो इसलिए माना जा रहा है। मानते हो ना इस बात को? अब मान लो एक दुकान है कालका जी में रजिस्ट्रेशन 1 और एक दुकान है सीपी में। अब मैं यूपी से बाहर आ गया हूं, मैं सीपी में हूं और मैं इसको रजिस्ट्रेशन नंबर 2 कह रहा हूं। सो मैंने दिल्ली दिल्ली में कितनी रजिस्ट्रेशन ली हुई है? दो रजिस्ट्रेशन है ना, आर वन और are to लिख रहा हूं ना।
Yes sir.
Yes sir.
आप मुझे बताइए इसको supply माना जाएगा?
Yes sir.
Yes sir.
yes sir, मान जाएगा।
वेरी गुड। और आखिरी केस बेटा, अगर कालका जी रजिस्टर्ड है और अगर जो सीपी वाली है वो अनरजिस्टर्ड है
तब नहीं मान जाएगा सर।
तब माना जाएगा?
नहीं Sir.
No sir.
नहीं माना जाएगा। कहने का मतलब है अगर स्टेट लांगेगा गुड्स तो तो supply है, अगर स्टेट के अंदर है तो देखना पड़ेगा, अगर दोनों रजिस्टर्ड है तो माना जाएगा, अगर रजिस्टर्ड ने भेजा अनरजिस्टर्ड को तो नहीं माना जाएगा। मुझे बताइए क्या
और सर अगर दोनों दिल्ली में है और अगर वो प्रिंसिपल रजिस्ट्रेशन कर रखी है,
अनरजिस्टर्ड ही हुआ वो दूसरा वाला, सेपरेट रजिस्टर, हाँ सेपरेट रजिस्ट्रेशन, हाँ।
मतलब वो एक के नीचे ही है, एक ही, हाँ उसमें तब भी माना जाएगा।
अ, देख अगर प्रिंसिपल है और मैं जिसको भेज रहा हूँ वो बेसिकली उसका सेपरेट रजिस्ट्रेशन तो नहीं है ना,
सर
नहीं सर, उसी के अंदर ही है, सेम उसमें।
हाँ, तो उसको नहीं माना जाएगा।
सर जैसे कि दिल्ली में
ओके सर।
तो लास्ट वाला केस है वो लगेगा।
एक स्पेश सर मैं कह रहा था कि जैसे दिल्ली में एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, वहाँ पे एक शॉप है और दूसरी अलग है, मतलब विद इन सिटी में ही है, तब भी उसको supply मानेंगे दोनों ब्रांचेस के बीच?
हाँ जी, हाँ बोलो, एक बार फिर से बोल,
विद इन सिटी में एक विद इन सिटी में एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जहाँ पे एक ब्रांच है और दूसरी क्या नाम है, मतलब विद इन सिटी दूसरे में भी है, तो दोनों के बीच में supply मानेंगे?
एक बार फिर मान लिया जाएगा क्योंकि वो थोड़ा एक्सपोर्ट जैसा माना जाता है तो उसको supply मिलेगा।
Sir but वो सर बट वो उसमें वो नहीं होगा कि मतलब जो out of economic zone area है जो उसके स्पेशल इकोनॉमिक जोन के एरिया जो बाहर है शॉप वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए।
मैडम अगर रजिस्टर्ड ही नहीं है तो, तो फिर तो supply होगा ही नहीं ना मैम। अगर अनरजिस्टर्ड है तो, तो पहला तो हमेशा रजिस्टर्ड ही रखूँगा ना।
Yes sir.
है ना, समझ रहे हो ना?
तो मतलब उसमें भी दोनों को रजिस्टर होना कंपलसरी है ना, मैं बस ये क्लैरिफाई करना चाहती
दूसरे वाले दूस, अगर एसईजी में जो भी अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है, मैं रजिस्टर्ड हूँ तो मैं supply मानूंगा उसको।
हूँ। Okay sir.
और वो मतलब एक, अब बाकी बच्चे सुन रहे हैं, इग्नोर करो ये वाले डाउट को, कोई ऐसा, ऐसा नहीं है कि तुम्हें कोई चीज पता लग रही नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ऐसी था ये वाला पॉइंट कि ये फर्दर एलैबोरेटेड था, कहीं लिखी विखी नहीं है ऐसी कोई बात। आइए मुझे बताइए पैरा नंबर टू क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
आइए अब मैं एक बार पहले पैरा फोर बता देता हूँ, छोटा है, फिर हम पैरा थ्री पर आ जाएंगे। डेल क्रेडर एजेंट का भी कुछ कंफ्यूजन रहता है, वो क्लियर करेंगे। पैरा फोर, पैरा फोर क्या है सर? इंपोर्ट ऑफ सर्विस। ओहो ये तो हमने करा भी था। अच्छा पैरा फोर क्या कह रहा है? अच्छा एक बार फिर से मैं बोल देता हूँ, क्या कंसिडरेशन इन चार पैराग्राफ में कुछ है या जीरो है?
Zero.
Zero.
Zero sir, zero.
तो टेक्निकली आपने इंपोर्ट करा है और आपने कुछ भी पे नहीं करा है।
Zero.
अब मुद्दे की बात यह है, इंपोर्ट किससे करा है? From a related person. Sir क्या सेवन वन बी में आप रिलेटेड पर्सन से इंपोर्ट कर रहे थे?
No sir.
नहीं। तो ये ध्यान रखना, पेपर में ना कंफ्यूजन हो जाती है जब आप सोचते हो ना पैरा फोर और जब सेवन वन बी, आप कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा इस चीज पे ध्यान रखना, इस पे पॉइंट आ सकता है कि अगर आपने इंपोर्ट करा है, किससे इंपोर्ट करा है? रिलेटेड पर्सन से, इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। मुझे बताइए इंपोर्ट, रिलेटेड पर्सन और ये बिजनेस होना चाहिए। अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है और कंसिडरेशन क्या होनी चाहिए? ऑब्वियसली निल।
नील।
अगर तुम, हाँ
सर ऐसा कौन करता होगा कि बाहर से कर रहे हैं हमारे लिए सर्विस और कोई कंसिडरेशन नहीं।
एग्जैक्टली, और आपका बिजनेस भी होना चाहिए। अगर सपोज करो बिजनेस नहीं है, देखो सपोज करो मैं अपने रिलेटेड पर्सन से अपने घर को रेनोवेट कराता हूँ,
सर वो तो फिर भी सेवन वन, सेवन वन बी में आ जाएगा।
नहीं एक बार सोचते हैं, एक बार, एक बार
नहीं,
हाँ
मैं क्लियर देता
कंसिडरेशन अगर नहीं होगा तो नहीं आएगा।
कंसिडरेशन, कंसिडरेशन होनी चाहिए उसके लिए।
एग्जैक्टली, ठीक है, एक बार सोचते हैं, आप मुझे बताना कि इसका क्या आंसर है। मैं अपने घर को रेनोवेट करा रहा हूँ और उसके लिए मैंने आर्किटेक्ट की सर्विस इंपोर्ट करी है और आर्किटेक्ट मेरा ब्रदर ही है, तो आप मुझे बताइए।
तो वही पैरा फोर है।
तो supply नहीं होगा सर।
हाँ
पैरा फोर है ना वो?
supply नहीं है सर, क्योंकि कोर्स ऑफ बिजनेस नहीं है।
supply नहीं है।
supply नहीं है, कोर्स ऑफ बिजनेस नहीं है।
एग्जैक्टली, हाँ आपकी कंडीशन क्या है? इंपोर्ट ऑफ सर्विस ये तो करी है, रिलेटेड पर्सन ये भी है, लेकिन आप मुझे बताइए क्या ये मैं अपने घर को रेनोवेट करूंगा बिजनेस और प्रोफेशन है? नहीं,
सर।
No sir.
नहीं है ये। तो ये तीनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए और आपकी कंसिडरेशन क्या होनी चाहिए? निल। तब जाके पैरा फोर लग रहा है, ये चारों कंडीशन फुलफिल होने पे। तो क्या पैरा फोर में फॉल करा मैं?
No sir.
नहीं करा। मुझे बताइए कोई दिक्कत? और क्या, और क्या सेवन वन बी लग गया मेरे ऊपर? आ जाओ सेवन वन बी भी पढ़ लो।
No sir.
नो सर, कंसिडरेशन नहीं है इसलिए नहीं लगा।
नो सर, कंसिडरेशन नहीं है ना।
कंसिडरेशन ही नहीं है, कंसिडरेशन ही नहीं है। मुझे बताइए आपको क्लियर है ना कैसे पेपर में ये घूम जाते हैं उस टाइम ना, एकदम से क्लिक नहीं होता, एकदम भूल जाते हैं हम, कंफ्यूज हो जाते हैं हम। तो ये जब करोगे इस पे ठहर जाना थोड़ा सा कि ये क्या बोल रहा है। जैसे एक तो ये मैंने जो लिखा वो इंपॉर्टेंट है। आइए सेवन वन बी में अगर मैं आपसे बात करूं, सेवन वन बी कब लगता है, क्या मैं कह सकता हूं जब इंपोर्ट ऑफ सर्विस हो,
Yes sir.
Consideration हो।
कंसिडरेशन हो, बिजनेस और प्रोफेशन हो या ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं पड़ता।
मुझे बताइए क्लियर है बच्चे?
टैक्सेबल पर्सन भी तो होना चाहिए वो।
टैक्सेबल पर्सन आप ये कह रहे हो, कहां पे कह रहे हैं?
सेवन वन बी।
सेवन
बी में, हाँ
No sir.
one B में।
बिल्कुल,
इसमें तो आरसीएम लगता है ना?
हाँ आरसीएम लग जाएगा बिल्कुल। कहिए साहब यहां तक क्लियर है? अब, अब मैं तुम्हारे से पैरा थ्री की बात कर रहा हूं।
Yes sir.
<clears throat> पैरा थ्री के अंदर थोड़ा सा डेल क्रेडर और ये वाले में कुछ इशू आता है। आइए पैरा थ्री बना लेते हैं। सर जी एक प्रिंसिपल है, उसने एजेंट को <clears throat> गुड्स दिए हैं, एजेंट ने कस्टमर को बेचा। आप प्लीज अपने दिमाग से डेल क्रेडर एजेंट हटा दीजिए, अभी मैं आपसे जनरल केसेस डिस्कस कर रहा हूं। P as in principal, A as in agent, C as in customer. Principal ने एजेंट को गुड्स दिए और एजेंट जो है फर्दर सी को गुड्स देता। मैं आपको ये कह रहा हूं, सबसे पहला case, agent issue invoice in his own name. आप पहले ये समझिए मैं किस चीज की supply की बात कर रहा हूं, सवाल कहां चल रहा है। जब प्रिंसिपल एजेंट को गुड्स देता है, क्या बेटे उसने कुछ कंसिडरेशन चार्ज करी होगी?
No sir.
नहीं चार्ज करी। तो प्रिंसिपल कह रहे हैं भाई जब मैंने गुड्स उसको दिए हैं तो जब मैंने कंसिडरेशन ही चार्ज नहीं करी है तो ये supply ही नहीं है। जो हाईलाइटेड है मैं उस supply की बात कर रहा हूं, ये जो बॉक्स है, आप समझ चुके हैं ना इस बात को?
Yes sir.
तो सवाल ये है कि ये supply माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, ये इस चीज पे डिपेंड करता है कि एजेंट इनवॉइस जो इशू करेगा, अगर उसने अपने नाम पे करा है in his own name, obviously principal का नाम लिखा होगा ऑन बिहाफ ऑफ प्रिंसिपल। आप ये मत सोचिए कि पता ही नहीं लग रहा, ऑन बिहाफ ऑफ प्रिंसिपल, लेकिन किसके नाम पर हो रहा है, मेन बंदा कौन है कि कौन बेच रहा है, एजेंट।
Agent.
तो आप मुझे बताइए क्या ये जो प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए हैं, क्या इसको supply माना जाएगा?
Yes sir.
नहीं
Yes sir.
ये पहला केस बन गया। ये आपको क्लियर है पहले? क्योंकि अगर एजेंट ने अगर इतना दम रखता है ना वो कि वो अपने नाम से इशू कर रहा है, तो फिर भैया वो मेन कस्टमर जैसा ट्रीट कर रहा हूं मैं तो, अगर इतना दम है उसके अंदर तो। मुझे बताइए पहले यहां तक क्लियर है?
Yes sir.
प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए, एजेंट ने कस्टमर को सेल करी, तो दोबारा से बात वही है, कंसिडरेशन तो निल है, इसको supply माना जाएगा नहीं माना जाएगा ये डिपेंड करता है। अब अगर मैं बोलूं agent issue the invoice in the name of principal, okay, agent उतना दमदार बंदा नहीं है बेटे, तो पहले ये समझना बात किस चीज की चल रही है। तो जब प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए, क्या इसको supply माना जाएगा?
Sir
No sir.
No sir.
जब एजेंट कस्टमर को देगा तब।
इसको supply नहीं। एग्जैक्टली। मुझे बताइए पहले ये दो पॉइंट्स क्लियर है आपको?
Yes sir.
देखो एजेंट अगर कस्टमर को दे रहा है ना, मैं उसकी तो बात ही नहीं कर रहा हूं।
Yes sir.
हालांकि आपका अपनी जगह बिल्कुल वैलिड पॉइंट है कि सर वो supply माना जाएगा नहीं माना जाएगा, पर मैं उसको अभी मिक्स नहीं करना चाह रहा हूं। मुद्दे की बात ये चल रही है प्रिंसिपल टू एजेंट, क्योंकि कंसिडरेशन नहीं है ना, तो मैं उसको पकड़ रहा हूँ, है ना।
हाँ जी सर, समझ गया।
हाँ, वरना उससे ना कंफ्यूजन और आ जाएगी। तो यहां तक पहले क्लियर है?
Yes sir.
चलिए, तो बेसिकली सीधी सी बात है, अगर एजेंट जो है अ, अगर अपने नाम पे करता है तो प्रिंसिपल टू एजेंट supply हो जाता है, अगर अपने नाम पे नहीं करता तो प्रिंसिपल टू एजेंट supply नहीं माना जाता। यही चीज क्या मैं कह सकता हूं, अगर एजेंट गुड्स रिसीव करे और फिर वो प्रिंसिपल को दे, वो कैसे लगेगी? सपोज करो आप सब मेरे एजेंट हो, मैंने आपको बोला आपको गोल्ड खरीदना है, मेरे नाम से नहीं खरीदना, अपने नाम से खरीदो। Purchase gold in your own name and then give it to me. अब आप बताइए।
तो supply होगा सर।
Supply होगा सर।
एग्जैक्टली, अगर आप अपने नाम पे, हाँ इतना दम है आपके अंदर कि आप अपने नाम पे इनवॉइस बनवा रहे हो, तो जब आप मुझे गुड्स दोगे तो supply होगा, और अगर आप अपने नाम पे नहीं बना रहे तो आप जब मुझे गुड्स दोगे तो supply नहीं होगा।
Supply होगा सर।
क्लियर है ना, एकदम दिमाग में बैठ गई ना बात?
Yes sir.
अब मैं आपसे बात कर रहा हूं डेल क्रेडर एजेंट। प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए और ये एजेंट क्या है बेटा? Del credere agent. Del credere agent क्या होता है वैसे?
सर वो मतलब बैड डेट्स के केस में उ- उसको पे करना पड़ेगा प्रिंसिपल को।
एग्जैक्टली, ठीक है,
उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है डेटर से पैसे लेना।
एग्जैक्टली। तो बेसिकली प्रिंसिपल कहता है देख भाई मैं तेरे को एक्स्ट्रा कमीशन दे दूँगा एजेंट, लेकिन मेरा पैसा नहीं डूबेगा। तेरे को कस्टमर से पैसा मिले या ना मिले ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है, पर मेरे को मेरा पैसा चाहिए। यही होता है ना।
Yes sir.
तो बेसिकली एक तरीके से हम लोगों ने कंसाइनमेंट में जैसे पढ़ा था कि डेल क्रेडिटर एजेंट गारंटी दे देता है जी आपका पैसा डूबेगा नहीं, अगर कस्टमर भागा तो एजेंट का नुकसान है, प्रिंसिपल का नुकसान नहीं होने देंगे। और इसके लिए डेल क्रेडिटर एजेंट क्या करता है, del creditor commission on charge कर देता है। यही कहानी है, यहाँ तक पहले क्लियर है?
Yes sir.
आइए अब अगर मैं आपको बोलूं प्रिंसिपल ने एजेंट को बेचा और एजेंट ने कस्टमर को, प्रिंसिपल ने ये गुड्स दिए, एज्यूम करते हैं कोई डिफॉल्ट हुआ ही नहीं, ऐसा भी तो हो सकता है ना, डेल क्रेडिटर एजेंट जरूरी है क्या हर कस्टमर डिफॉल्ट करेगा? ठीक है, तो आप मुझे बताइए मैं अभी भी किस चीज की बात कर रहा हूं, प्रिंसिपल टू एजेंट। अगर डेल क्रेडिटर एजेंट इशू करता है invoice in his own name, तो आप मुझे बताइए ये supply है कि नहीं है?
है सर supply.
है सर।
<coughs> तो फर्स्ट केस में ये supply बन जाएगी। और अगर मैं बोलूं कि he does not issue invoice in his own name, तो ये supply है,
तो नहीं होगी।
नहीं होगा सर।
तो ये supply नहीं होगी। यहां तक क्लियर है बात?
Yes sir.
अब ना यहाँ पे एक मुद्दा ये आ जाता है कि कभी-कभी जब कस्टमर पेमेंट ना करे, आप मुझे बताइए अगर कस्टमर पेमेंट नहीं कर रहा तो आप मुझे बताइए क्या प्रिंसिपल को कोई नुकसान?
No sir.
क्या, क्या प्रिंसिपल कस्टमर को बोलेगा मैं तुम्हारे को एक लोन अरेंजमेंट देता हूं, तुम मेरे से लोन ले लो फिर ये पैसा दे दो, या ये एजेंट और Customer के बारे में बात है?
No sir. No sir. Agent of customer.
agent और customer.
Agent और कस्टमर के बारे में। तो बेसिकली आप ये मान के चलो, अब मैं इसको ऐसे बनाता हूं, सपोज करो प्रिंसिपल एजेंट कस्टमर, और ये कस्टमर प्रिंसिपल ने इसको गुड्स दिए हैं, ये कस्टमर बेसिकली पेमेंट नहीं कर रहा है। तो आप मुझे बताइए एजेंट ने इसको एक लोन अरेंजमेंट दी और लोन अरेंजमेंट देके कस्टमर से ये कुछ पैसा लेगा जो कि इंटरेस्ट होगा, लेगा कि नहीं लेगा?
Yes sir.
ले।
दस सर।
अब ना सवाल ये आता था कि जब अगर ये supply है, मैं ये कह रहा हूं कि क्या ये supply है, पहले तो मैं ये बोल यस बोल रहा हूं, तो क्या मैं बोल सकता हूं एजेंट ने जो इनवॉइस इशू करा है Issued in the name of agent. तो मैं इस केस की बात कर रहा हूं ना,
Yes sir.
प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए, एजेंट ने अपने नाम पे कस्टमर को बेचा, तो क्या प्रिंसिपल टू एजेंट supply है? है। यहां तक सबको क्लियर है? कस्टमर ने डिफॉल्ट कर दिया, कस्टमर को लोन अरेंजमेंट दिया गया, किसके द्वारा दिया गया? एजेंट के द्वारा दिया गया ना।
Yes.
तो सवाल ये आता है कि क्या ये इंटरेस्ट इस वैल्यू के अंदर ऐड हो जाना चाहिए जो प्रिंसिपल ने एजेंट को दिया?
No sir.
No sir.
No sir.
This interest should not be added in supply by principal to agent. यहां तक क्लियर है?
Yes sir.
अब आप दूसरा समझिएगा। सो दिस वाज supply वन। आप मुझे बताइए, जब एजेंट कस्टमर को बेच रहा है अपने नाम पे, क्या ये supply टू नहीं दिख रही है आपको?
Yes sir.
Yes sir, independent supply है ये।
Yes sir.
एग्जैक्टली, जब एजेंट भाई अपने नाम पे कर रहा तो ये supply टू है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है? तो अब आप मुझे बताइए, क्या ये जो इंटरेस्ट है ये supply टू की वैल्यू में ऐड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होगा sir.
Yes sir.
Supply to में ऐड होगा।
Exactly, should be added in supply two between agent and customer. Principal का तो कोई खेल ही नहीं है ना भैया। मुझे बताइए, यहां तक क्लियर है?
Clear sir.
अच्छा, अब दूसरा केस क्या हो सकता था सर? दूसरा केस हो सकता था प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स दिए, एजेंट ने कस्टमर को दिया और इसने issued invoice in the name of principal. अब इसने प्रिंसिपल के नाम पर करा। आप मुझे बताइए पहले, क्या ये supply है?
No sir.
No.
No. But sir customer ने डिफॉल्ट कर दिया, कस्टमर ने डिफॉल्ट करा तो बेसिकली एजेंट ने इसको कोई फाइनेंस अरेंजमेंट दिया, तो एजेंट ने इसको कोई लोन की सुविधा दी, तो ये कस्टमर एजेंट को क्या पे करेगा? इंटरेस्ट पे करेगा नहीं करेगा?
Interest.
करेगा ना।
Yes sir.
Yes sir.
अब आप इसमें एक चीज समझिए, इसमें मैं supply वन बोल रहा हूं, ये जो बिल बनेगा, क्या मैं कह सकता हूं एक बिल बनेगा principal to customer?
Yes sir.
Yes sir.
क्योंकि भाई जब एजेंट बीच में अपना दम ही नहीं रख रहा तो प्रिंसिपल ही तो कस्टमर को इनवॉइस दे रहा है ना।
Yes sir.
तो क्या ये इंटरेस्ट इसमें जुड़ेगा?
No sir.
No sir.
जब मेरे प्रिंसिपल बोलेगा जब मेरे को पैसा नहीं मिल रहा उस ब्याज का, क्या बात का इंटरेस्ट जोड़ोगे भाई? लॉजिकल बात है ना।
ये इंटरेस्ट किसको मिल रहा है?
एजेंट को।
एजेंट को।
एग्जैक्टली, तो वो सेकंड supply है बेटा।
एजेंट को।
एजेंट ने कस्टमर को कुछ सर्विस दी है, that is supply of loan. तो ये जो इंटरेस्ट है ये इसमें ऐड होगा। क्या यहाँ पर इंटरेस्ट ऐड होगा? अगर मैं कंक्लूड करूँ भैया, जब प्रिंसिपल को वो पैसे ही नहीं मिल रहे तो वो वैल्यू में कैसे जुड़ जाएगा? यही बात निकली ना कुल मिलाकर।
Yes sir.
और एजेंट को पैसा मिल रहा है, एजेंट के में जुड़ेगा। अगर तो एजेंट की supply है, अपने दम पे है, तो वैल्यू प्लस इंटरेस्ट, और अगर supply है ही नहीं तो प्रिंसिपल में नहीं जुड़ जाएगा। एजेंट ने provision of loan service provide करी है। मेरे को बता दीजिए, इससे बेहतरीन तरीके से नहीं घुस सकता दिमाग में।
यस सर, बिल्कुल।
मुझे बताइए, क्लियर है बच्चे?
Yes sir.
चलिए, तो बेसिकली आपका पैरा नंबर थ्री डन है सर। इसके बाद ना कुछ एक दो पॉइंट, हाँ जी
सर जो सेकंड बिल इशू हो रहा है उसमें एजेंट और कस्टमर के बीच में, उसमें भी ऐड नहीं हो रहा वो अमाउंट इंटरेस्ट का।
हो रहा है ना दोस्त, यहाँ पे सिर्फ बिल ही वही है और कुछ है ही नहीं इसमें। बिल तू बना ही क्या रहा है इसमें? तू, तेरे नाम पे तो बिल ही नहीं चलता उसमें ही तो, उसमें सिर्फ Interest का ही तो है, supply ऑफ लोन ही तो है ना बस वो तो।
ठीक है sir. Yes sir, yes sir. Yes sir.
आइए सर जी, फ्री सैंपल। ओ भाई फ्री सैंपल क्या होता है बेटे? फ्री सैंपल होते हैं मेडिसिन, चॉकलेट, शैम्पू, ऐसे जो भी अगर आपको सैंपल दिख रहे हैं मुझे बता दीजिए, उसको supply मान लिया जाएगा नहीं मान लिया जाएगा? देखो बेटे, अगर उस सामान के ऊपर मैंने आईटीसी बुक करा हुआ तो supply मान लूँगा, अगर उस सामान के ऊपर जो फ्री में बांट रहा हूँ आईटीसी बुक नहीं है तो उसको नहीं मान। If ITC on such sample is availed, para 1 will apply and it will be considered as supply. Buy one get one free. Sir इसमें क्या हो गया, क्या इसमें भी पैरा वन लगा? बेटे कोई फ्री व्री कुछ नहीं होता। Buy one get one free का मतलब ये होता है कि भाई साहब वो दो प्रोडक्ट उस प्राइस पे है, उसमें से कोई भी फ्री नहीं माना जाता। तो buy one get one free में कोई पैरा वन कंसिडरेशन नहीं है सर, क्योंकि एक की कंसिडरेशन दूसरा, ऐसा कुछ नहीं है। It is considered as a single price charge for two goods, nothing is free here. तो क्या कोई पैरा लग जाएगा? Will you cover in schedule one in case of buy one get one free? No, है ना? मुझे बताइए, क्लियर है? हाँ जी, क्लियर है ना बच्चों?
सर एक डाउट है, अ, मतलब एक क्लियर करना है कि इस पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो हायर वाले का लगेगा ना?
हाँ जी। अ, देखो मैम, अब इसके आगे ये सवाल आ जाता है, अब मुझे ये देखना पड़ेगा कि ये जो मैं बाय वन गेट वन कर रहा हूँ ये कंपोजिट है या मिक्स्ड है। अगर तो ये कंपोजिट है तो
हाँ सर, वो उसकी स्कीम के हिसाब से लग जाएगा कॉम्पोजिट वाला।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, तो ये तो मुझे देखना पड़ेगा कि मैं क्या चीज के साथ बाय, अगर मैं, अ, अ, जो मान लो आपने देखा इलेक्ट्रिक, हाँ हाँ,
कंपोजिट है तो नेचुरली बंडल होगा, नेचुरली बंडल होगा तो प्रिंसिपल पे लगेगा, और नहीं तो मिक्स पे तो हाई है।
और मिक्स्ड है तो हाईएस्ट पे।
तो हाईएस्ट पे लगेगा। जैसे अगर मान लो मैं आपको, अ, इलेक्ट्रिक टूथब्रश बेच रहा हूँ और साथ में सेल फ्री दे रहा हूँ, तो वो नेचुरली बंडल्ड है ना वो कहीं ना,
Yes sir.
समझ रहे हो? मतलब वैसे मैं ऐसे दे सकता हूँ, मैंने डाल दिया ब्रश है और ये फ्री है, cell free, cell free, cell free, तो वाली बात, ये तो बिजनेस के अंदर।
जैसे टूथपेस्ट के साथ सेल्फ फ्री आता है तो उसमें फिर वो मिक्स हो जाएगा।
हाँ, अ, नहीं, टूथपेस्ट तो वो बैटरी ऑपरेटेड टूथपेस्ट है।
सर टूथपेस्ट, टूथब्रश नहीं, टूथपेस्ट।
अच्छा हाँ हाँ, पेस्ट में तो आजकल सेल अभी नहीं लगे हुए।
नहीं, free free.
हाँ, समझ गया समझ गया समझ गया। हाँ हाँ, पेस्ट के साथ होगा तो, हाँ पेस्ट के साथ है तो मिक्स्ड है। बताइए क्लियर है?
Yes sir.
चलिए, तो टेक्निकली आपका सेवन सबसेक्शन वन पूरा एबीसी डन है बच्चे। सेवन वन ए पर आते हैं। सर बेसिकली जो चीज डिसाइड हो चुका है कि ये supply है, अब सवाल ये आता है ये गुड्स है कि सर्विस है। सर बड़ी आसानी से पता लग जाता है बेटे, ठीक है, बड़ी आसानी से पता लग जाता है। सरकार को ना लिटिगेशन कम करनी है। सरकार को पता है कि जब तक मैं कुछ चीजों पे नहीं बताऊँगी ना, लोगों की कंफ्यूजन खत्म नहीं होगी। जैसे जब तक नोटिस बोर्ड पे ना लगे ना, सौ सवाल आते रहते हैं। तो इससे बढ़िया है कि भैया एक स्केड्यूल टू बनाओ, उसमें सबको पहले ही बता दो कि ये एक्टिविटी supply ऑफ गुड्स है या सर्विस है। आप फालतू की कंफ्यूजन लेके कोर्ट में मत पहुंचिए, सरकार ने बोल दिया ये supply ऑफ गुड्स है या सर्विस है। तो schedule two contain the list of activities which are treated as either supply of goods और इधर एज supply ऑफ सर्विस। तो मैंने ना इधर सारी एक्टिविटीज लिखी हुई हैं, बट मैंने इसका ना सीरियल नंबर चेंज कर दिया था चार के बाद। हालाँकि सीरियल नंबर चेंज नहीं करना चाहिए था, बट तुम्हारे पेपर में फर्क नहीं पड़ता है, पर वैसे बता रहा हूँ तुम अगर देखो तो बस ये इसमें चेंज दिखेगा। बेटे सारे पॉइंट लिखे हुए हैं मैंने यहाँ पर, ठीक है, कोई भी अनकवर्ड नहीं है। पहला पॉइंट देखते हैं, ए ने अगर बी को गुड्स बेचे हैं तो उसको क्या मानूँगा?
Supply of good.
अगर ए ने गुड्स को किराए पर दिया है तो क्या मानूँगा?
Service.
Supply of service.
Service.
Service. अगर मैं अप्रूवल पे गुड्स बेच रहा हूँ तो Obviously
Goods, goods, goods.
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 Common sense वाली बात है, ठीक है। उसके बाद ए ने बी को लीज पे दिया है टू ऑक्यूपाई लैंड कमर्शियल, किराए पर मैं आपको दे रहा हूँ, सर्विस माना जाता है, renting of property.
सर्विस।
A basically एक जॉब वर्कर है, जॉब वर्कर होता है, मैं एक पार्ट का मतलब तुम्हारे प्रोसेस का एक छोटा सा पार्ट कर रहा हूँ, मैं पाइप्स पॉलिश कर रहा हूँ फॉर बी,
सर्विस।
Service.
तो सर्विस है। ए ने वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस दी है, इतना ध्यान रखना वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस ना अपने में एक समुंदर है। बस इतना ध्यान रखना कि वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस हमेशा हमेशा ना it is in relation to immovable property, जैसे कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो गई, फैब्रिकेशन, मॉडिफिकेशन, रेनोवेशन, हजार बातें और होती हैं, ठीक है। तो वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस क्या होता है, इट इज ऑलवेज इन, ये आपने आईटीसी में भी पढ़ा होगा in relation to immovable property, ठीक है। तो मुझे बताइए इसको क्या माना जाएगा? जैसे अगर तुम अपना घर बनाते हो, वो वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस होती है जो बिल्डर देता है, तो क्या माना जाएगा?
तो सर्विस।
सब
सर्विस,
सर्विस है।
होगा सर।
सर्विस माना, ऑल्दो इसके अंदर गुड्स भी इन्वॉल्व होंगे ऑब्वियसली, क्योंकि आप सपोज करो, जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, मेरे घर को ना हम लोग हो सकता है रेनोवेट कर रहे हैं, तो जितना भी खर्चा आ रहा है आपको क्या लग रहा है उसमें सिर्फ सर्विस है या सीमेंट सरिया सबकी कॉस्ट होगी?
सब
सबकी कॉस्ट है बेटा, लेकिन उसको क्या बोला जाता है?
सबकी कॉस्ट होगी।
वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस, क्योंकि जो एग्जीक्यूट कर रहा है उसमें मटेरियल भी बिक रहा है और उसकी सर्विस भी बिक रही है, ठीक है। और एक इसके अंदर एक और पॉइंट है, Domino's, not just Domino's, basically इसको ऐसे लिखा है कि अगर एक सप्लायर है, बड़े फैंसी तरीके से लिखा हुआ है, अगर एक सप्लायर है वो कंज्यूमेबल्स देता है एंड फूड देता है other than alcoholic liquor for human consumption on the basis of deferred payment या कैश या एडवांस बेसिस पे, तो ये कहना चाह रहा है कि वो रेस्टोरेंट की बात करना चाह रहा है सिंपल शब्दों में, ठीक है। तो तुम फोर बी देखोगे ना, उसमें वो पूरी इतनी लंबी कहानी चार लाइनों की लिखी होगी, रेस्टोरेंट की बात कर रहा है, रेस्टोरेंट वाले अगर supply करते हैं बी को तो उसको क्या माना जा रहा है बेटा?
सर्विस।
सर्विस। अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन हमें नहीं जानना बेटे क्या होती है ये, बॉडी ऑफ पर्सन, आप ये समझ लेना आर डब्ल्यू ए का एग्जाम्पल बना हुआ है एक, रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, उसने गुड्स supply करे हैं बेटे, क्वेश्चन खुद बोल रहा है, तो ना पेपर में ना थोड़ा अलर्ट होके भी पढ़ लेना। आप सोचोगे ओ my God unincorporated body of person, ये तो बहुत ही अजीब है, पर बेटे क्वेश्चन बोल रहा है supply ऑफ गुड्स, वो पूछेगा बताओ ये गुड्स है कि सर्विस है, भाई ऑब्वियस बात है ना भाई। मुझे बताइए कोई दिक्कत?
नो।
ए ने बी को transfer of business asset transfer कर दिया या disposal of business asset transfer कर दिया बी को, या ए के बिजनेस असेट डिस्ट्रॉय हो गए, तो उसको क्या बोला जाता है? Supply of goods. दो अलग अलग चीजें हैं, मैंने बी को दे दिया एज फ्री, मैं मिठाई की दुकान है, कुछ लोग आए मैंने फ्री में दे दिया, क्या मैं कह सकता हूँ इट इज ट्रांसफर, और इसको क्या माना जाएगा? Supply of goods. और अगर डिस्पोज ऑफ कर दिया मैंने तो, तो भी supply ऑफ गुड्स। ए अगर प्राइवेट यूज या made available to any other person for use, इसमें ना ध्यान ये रखना मैं सिर्फ यूज के लिए दे रहा हूं,
ओनरशिप नहीं।
ओनरशिप नहीं हो रही है, तो उसको क्या माना जाता है बेटा? Service.
Service.
A ceases to be a taxable person, basically वो रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहा होगा, या ceases to be taxable person होता है ना, अगर आप अब एग्जेम्प्ट supply दे रहे हो पूरी की पूरी, तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं होगी ना, तो तुम कैंसिल भी कर सकते हो, है ना। तो उसको क्या माना जाएगा? जो भी सामान है उसके पास, goods. A is winding up the business, तो क्या माना जाएगा? गुड्स। इसकी एक्सेप्शन है, अगर आप एज गोइंग कंसर्न किसी इंसान को ट्रांसफर कर दोगे तो आ, मतलब मान लो मैं बिजनेस बंद कर रहा हूँ, मेरे जो भी गुड्स है मैं किसी और को दे रहा हूँ, तो ना तो ये ट्रांसफर ऑफ गुड्स है ना ही सर्विस है। या फिर अगर ये business carried on by personal representative, मतलब मैंने ट्रांसफर नहीं करा लेकिन अब मेरा ही कोई, जैसे एक इंसान है उसकी डेथ हो गई, उसका बिजनेस दूसरा इंसान चला रहा है, तो क्या उसको मैं ट्रांसफर मान लूंगा? नहीं मानूंगा। मुझे बताइए कोई दिक्कत?
No sir.
A renting of immovable property, commercial complex, religious place, education, क्या माना जाएगा? Supply of service. ए ने बी को ट्रांसफर करा है पेटेंट, टेम्पररी ट्रांसफर बेटा लिखा हुआ है ये, टेम्पररी ट्रांसफर, क्या माना जाएगा?
सर्विस।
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 ए बी के लिए सॉफ्टवेयर डिजाइन कर रहा है, जैसे मान लो बैंक्स हैं उनके लिए सॉफ्टवेयर डिजाइन करता है, इन्फोसिस, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली मुझे बताइए उसको भी क्या बोला जाता है? सर्विस। ए ने बी को बोला भाई ए, अच्छा A will not do business in North India, तो इसमें मैं ये बोल रहा हूँ who is the service provider, क्योंकि टेक्निकली हर बार सर्विस प्रोवाइडर इधर ही था, आई मीन सर्विस सप्लायर अगर बोलूं तो। तो A will not do business in North India, तो बी उसके लिए उसको कुछ पे करेगा, तो इसको क्या बोला जाएगा बेटा? Supply of service. यहां तक कोई दिक्कत? हम्म, यहां तक कोई दिक्कत? All clear till here? आवाज आ रही है?
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
इसमें एक पॉइंट मैंने अभी नहीं लिखा हुआ, मैं लिख के आपको भेज दूंगा, ठीक है, टाइम हो गया था क्लास का। एक पॉइंट इसमें मैंने ये नहीं लिखा कि आपको याद है मैंने आपको बताया था अगर तो मैं सीधा सीधा लैंड बेचूंगा, सीधा सीधा बिल्डिंग बेचूंगा तो उसके ऊपर GST नहीं है।
तो सप्लाई सर्विस GST नहीं है।
हाँ, लेकिन अगर मैंने कंप्लीशन सर्टिफिकेट से पहले आपसे कुछ कुछ परसेंट ले रहा हूँ तो उसको क्या मान लिया जाता है?
बना बना के भेजा, पेमेंट लेते रहे तो आप सर्विस है।
हाँ जी, हम्म,
सर्विस। सर्विस।
भाई दीपक सर को बोला यार।
तो supply ऑफ सर्विस। हाँ ठीक है, तो बेसिकली मैंने आपको क्या बोला था कि अगर तो मैं मान लो ये मेरा घर बना हुआ मैं एज इट इज बेचता हूँ, क्या इस पे कोई GST है? नहीं है। लेकिन अगर मैं एक बिल्डर हूँ, मैं आपको बोलूँ मैं दस परसेंट आपका घर बनाऊंगा, आप कुछ पैसा दोगे, मैं फिर दस परसेंट बनाऊंगा, आप पैसा दोगे, तो टेक्निकली ये इमूवेबल प्रॉपर्टी है, लेकिन बच्चे इसको supply ऑफ सर्विस बोला जाता है। अगर कल को आप अपना कोई नोएडा गुड़गांव में घर लोगे ना, उसको आपको पहले डीएलएफ वाला एक साइट दिखाएगा, ठीक है, वो बोलेगा यहाँ पे अभी बनना है, तीन साल में बनेगा, आप कुछ एडवांस दे दीजिए, फिर एक साल बाद दे दीजिए। तो कंप्लीशन सर्टिफिकेट से पहले अगर कुछ भी पैसा ले लिया रियल एस्टेट सेक्टर ने, तो उसको भाई साहब supply ऑफ सर्विस बोला जाता है। मुझे बताइए यहाँ तक क्लियर है आपको? अब मैं आ रहा हूं आपके पास पगड़ी सिस्टम के ऊपर। सर जी पगड़ी सिस्टम क्या होता है? बेसिकली देखो बच्चे, मैं अगर आपको बोलूं कि मैं इधर, अ, आपको एकदम सिस्टमैटिक वे में बताता हूँ। वैसे हम लोगों ने ये हाउस प्रॉपर्टी में बात करी हुई है, बट आप EDU-JUNCTION के एग्जाम्पल से लेना। मैं हर महीना अगर चौदह बटा छह का किराया पे कर रहा हूं तो क्या उसको पगड़ी सिस्टम बोला जाता है?
No sir.
उसको नहीं बोला जाता, ठीक है। बेसिकली एक टेनेंट अगर एक स्पेस ऑक्यूपाई करेगा तो रेंट तो देगा ही देगा, तो ठीक है। तो अच्छा, उसमें लैंडलॉर्ड ने मेरे को सर्विस प्रोवाइड करी है या गुड्स प्रोवाइड करे?
Service.
Service, because he has given me the right to use the property and I am paying him the consideration because he is allowing me to use that property. लेकिन मैंने लैंडलॉर्ड को बोला जी मैं ना आपको 25 लाख दे रहा हूं अब, ठीक है, और आप अब मुझे हटा नहीं सकते भाई। तो लैंडलॉर्ड अपनी पगड़ी उतारेगा, बेटे मालिक अभी भी लैंडलॉर्ड है, पोजेशन टेनेंट के पास है, पर वो अपनी पगड़ी उतारेगा और वो मेरे को दे देगा, ठीक है। तो बेसिकली मैंने ये जो 25 लाख पे करे हैं ना, मैंने उसकी पगड़ी के लिए पे करे हैं और वो मेरे को निकाल नहीं सकता बेटा। मुद्दे की बात यह है, लैंडलॉर्ड जब ये पगड़ी निकाल रहा है फिर उसको पैसा मिल रहा है, क्या ये supply माना जाता है कि नहीं माना जाता?
माना जाता है।
ये माना जाता है। तो बेसिकली जब एक लैंडलॉर्ड अपनी पगड़ी देगा, पगड़ी इज द राइट दैट अब मैं एज अ लैंडलॉर्ड मैं आपको नहीं निकाल सकता, ठीक है। और क्या इस पगड़ी के ऊपर स्टैम्प ड्यूटी भी होती है? होती है। तो जस्ट बिकॉज आपको ये लगे नहीं सर इस पे कोई टैक्स ऑलरेडी लग रहा है तो ये supply नहीं होता होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। It is considered a supply of service. आगे सुन लीजिएगा बात को। अगर वो अब ये पगड़ी किसके पास आ गई? टेनेंट के पास।
Yes sir.
अगर ये टेनेंट किसी और को दे दे, क्या वो भी supply ऑफ सर्विस होता है? वो भी होता है,
यस सर, वो भी supply.
Yes sir.
वो भी होता है। और अगर ये टेनेंट कल को लैंडलॉर्ड बोले नहीं जी नहीं निकलो आप, मैं कहूंगा भाई साहब ये पगड़ी मेरे पास है ना, मैं नहीं निकलूंगा, मालिक हो गए तुम, पगड़ी मेरे पास है। तो लैंडलॉर्ड कह रहे नहीं मेरे को पगड़ी वापस कर दो, मैं पैसे दे दूंगा। तो अब टेनेंट ने ये पगड़ी उतार के लैंडलॉर्ड को दी, क्या ये भी supply है? बिल्कुल है।
Yes sir.
Consider it as no goods, मतलब है तो ये supply of service, but basically जब भी ये स्विच करेगी it is supply of service. मुझे बताइए पगड़ी सिस्टम क्लियर है?
सर अगर ये रेसिडेंशियल पर्पज के लिए हो तो नहीं होगा ना?
अगर ये रेजिडेंशियल होता है, एग्जेम्पशन के अंदर आएगा तो ये एग्जेम्प्ट हो जाता है, क्योंकि भाई साहब the right to use the property if it is for residential purpose वो एग्जेम्प्ट होता है। अगर यही लैंडलॉर्ड अगर मैं 14/6 को रेजिडेंशियल पर्पस के लिए यूज करूं तो लैंडलॉर्ड ने मेरे को जो भी सर्विस प्रोवाइड करी है वो एग्जेम्प्ट है, तो उससे रिलेटेड पगड़ी सिस्टम भी क्या हो जाएगा बेटा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। क्लियर है? अब हम लास्ट लेग पर आ गए, 7 सबसेक्शन 2, दैट इज वो ये बताएगा स्केड्यूल 3। स्केड्यूल 3 हर इंसान भगवान से प्रार्थना करता है कि हे भगवान मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो स्केड्यूल 3 में आ जाए, क्योंकि बेटे स्केड्यूल 3 को नेगेटिव लिस्ट बोला जाता है, और नेगेटिव लिस्ट का मतलब होता है अगर तुम ये ये काम कर रहे हो ना तो बेसिकली इसको supply नहीं माना जाए, यही मतलब है ना।
तो बेसिकली अच्छा, तो एक तो हो गया नॉन supply, यानी कि following activities are not non are considered as non supplies, और अगर वो नॉन supply होगी तो GST लगेगा ही नहीं, क्योंकि supply होने पे GST लगता है। तो कुछ तो दिया हुआ है स्केड्यूल 3 के अंदर, ठीक है साहब, अच्छी बात है। कुछ सप्लाईज दी हुई है as per the notification, notification by central government और स्टेट गवर्नमेंट। इसको पहले खत्म कर देता हूं। सरकार ने दो नोटिफिकेशन निकाली हुई है कि अगर पंचायत, वो याद है 243 जी, 234 ऐसे करके कॉन्स्टिट्यूशन में पंचायत म्युनिसिपैलिटी सर्विस देती है, ठीक है।
Yes.
Yes sir.
तो पहली तो वो है, और दूसरी है जी लिकर लाइसेंस की लेटेस्ट। तो बेसिकली मैंने सिर्फ एक रेफरेंस दिया हुआ है activity in relation to panchayat municipality functions. और दूसरा क्या है बेटे, अल्कोहलिक लिकर का लाइसेंस जो बिका है ना, ठीक है, गिवन बाय स्टेट गवर्नमेंट। तो स्टेट गवर्नमेंट ने बेसिकली सबको लाइसेंस दिया, स्टेट गवर्नमेंट के पास पैसा आया, तो क्या उसको supply माना जा रहा है या नहीं माना जा रहा?
नहीं माना जा रहा।
नहीं माना जा रहा।
सर बट ये स्कैम क्या था ये लाइसेंस?
यार ये स्कैम अगर मैं बोलूं ऐसा डिटेल्ड मेरे को पता नहीं है, लेकिन ये बोला जा रहा है, पर कौन से सोर्स का क्या भरोसा करोगे यार, समझ रहे हैं? मतलब एक बस एक जनरल इशू जो था कि हाँ उन्होंने रेजिडेंशियल एरिया में खोल दिया था, ठीक है, but it is more of political process मेरे हिसाब से। तो स्कैम वैम तो कुछ ऐसे सामने तो आया नहीं है इतना।
और आपका इसीलिए आपको लगा।
<laughs> यार मतलब ठीक है, अब रेजिग्नेशन कर दिया तो एक कॉन्फिडेंस शेक हुआ कि भाई ऐसी क्या मजबूरी हो गई, कुछ तो पता ही होगा बीजेपी को इनके बारे में, ठीक है। लेकिन अगर ये स्कैम होता ना तो अब तक ना स्क्रीन पर आ जाता है, लाइफ में आया नहीं है कुछ। मतलब सीबीआई ने छापे मार लिए हैं, स्कैम है ये, क्या स्कैम है। और ठीक है, अब एकदम से जो बंद हुआ, आम आदमी पार्टी ने सबको दिया था लाइसेंस, फिर सारे बंद हो गए, तो भाई वो वाली चीज है। पर ऑफिशियली तो ऐसा कुछ मैंने कुछ आर एन डी करी नहीं हुई है, ठीक है। अच्छा अब मुझे एक बात बताइए, अगर कोई फाइव जी का लाइसेंस बेचता है तो मैं सारे लाइसेंसेस की बात कर रहा हूं आपसे?
नो सर, बस क्लिक करके।
Exactly exactly. और अगर मेरे को लिकर लाइसेंस मिल गया और मैं किसी और को भेज दूं तो मैं उसकी बात कर रहा हूं? नहीं,
No sir.
No sir.
मैं सिर्फ और सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट द्वारा दिया गया लिकर लाइसेंस की बात कर रहा हूं। अब आते हैं जी स्केड्यूल 3 खत्म बेटे, आपने एब्जॉर्ब कर ली है सारी बातें। स्केड्यूल 3 में क्या है, एम्प्लॉय अगर एम्प्लॉयर को सर्विस देता है तो ये स्केड्यूल 3 में है। एक एम्प्लॉय है वो नौकरी कर रहा है एम्प्लॉयर के पास, क्या मैं कह सकता हूं ये एज जॉब, मतलब मैं कहना चाह रहा हूं जॉब कर रहा है, तो मुझे बताइए क्या इसको मैं supply ऑफ सर्विस मान लूं?
No sir.
सर जी प्रीमेच्योर टर्मिनेशन, ये वर्ड इसलिए लिख दिया कि वो लिखे हुए पॉइंट उसमें, तो प्रीमेच्योर टर्मिनेशन हो गया भाई साहब, ये एम्प्लॉय सही नहीं है यार, इसको दो तीन महीने का नोटिस पीरियड ही मत दो, कल से बोलो मत आ, ये ले भाई एक लाख रुपए पकड़। मुझे बताइए क्या ये supply ऑफ सर्विस मान लिया जाएगा?
No sir.
नहीं। लेकिन एक केस, अच्छा बेसिकली अब तुम इतने डेवलप हो चुके हो, अगर मैं वन टू वन कुछ बात कर रहा हूँ एम्प्लॉय एम्प्लॉयर से, प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल, तो क्या उसको supply माना जाएगा?
Yes sir.
जैसे एम्प्लॉय है तो वो फाइनेंस टीम में, लेकिन कह रहा है एम्प्लॉयर को ना एक लैंड खरीदना था, हजारों एकड़ ऑफ लैंड, और मैं एज एन एम्प्लॉय मैंने दिलवाया, पर मैंने कहा भाई साहब मेरी कमीशन है, तो हो सकता है कंपनी मुझे दे कमीशन।
लगेगा। यस सर, supply होगा।
यस सर लग जाएगा सर, supply है।
तो हाँ, क्योंकि वो as employee and employer relationship नहीं है, वो प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल है। और आपको इतनी समझ है, हम लोगों ने चार्ज में ये करी हुई है डायरेक्टर और इसकी 192 में टीडीएस, हालांकि ये बात यहाँ लिखी नहीं हुई है, ऐसी दिमाग में मैं बोल रहा हूँ। 192 के अंदर अगर टीडीएस कट रहा है तो भाई स्केड्यूल थ्री में भी आ जाएगा, लेकिन अगर कोई पेमेंट 194 जे की जा रही होगी तो तो नहीं जाएगा ना इसके अंदर।
Yes sir.
अच्छा एक
सर अगर ये रिवर्स होता है, अगर एम्प्लॉय पे कर रहा है, मतलब रेजिग्नेशन जल्दी कर रहा है वो अपना, और एम्प्लॉयर को कर रहा है, वो with in lock in period है कुछ, तब?
एक बार फिर से बोलो।
सर अगर एम्प्लॉय का कोई लॉक इन पीरियड था एम्प्लॉयर के साथ, बट वो with in lock in period उसको ब्रेक करना चाहता है और एम्प्लॉय को कुछ कंपनसेशन पे करनी पड़ रही है एम्प्लॉयर को,
हम्म, तो ऐसा कुछ कोई वो नहीं है, कुछ नहीं है, supply नहीं माना जाता।
तो वो ओके सर।
ठीक है। अच्छा एक एक्सेप्शन है, ध्यान रखना, मैंने सोच इसलिए लिखा कि मतलब ये याद हो जाए तो बढ़िया है। एम्प्लॉयर ना एम्प्लॉय को कुछ पैसा दे रहा है, pay for not joining a competing business. मैं आपको, आप मेरी कंपनी रिजाइन कर रहे हो, बट मैं आपको बोल रहा हूँ देख नॉर्थ तेरे को कहीं नौकरी करनी है कर ले, बस तू ना नॉर्थ इंडिया में मत करियो, पांच करोड़ पकड़ ले भाई, तू बड़ा डेंजर आदमी है, तू पूरी कंपनी खड़ी कर देगा भाई नॉर्थ में, मेरा धंधा बंद हो जाएगा। तो मैं बेसिकली पैसा दे रहा हूँ for not joining the competing competitors business, या कॉम्पिटिटर्स बिजनेस मान लो, इधर कहीं ज्वाइन नहीं करोगे। क्या ये एम्प्लॉय ने बोला ठीक है जी लाओ पैसे मैं नहीं ज्वाइन करूंगा, इसको supply माना जा रहा है नहीं माना जा रहा?
माना जाएगा सर।
माना।
मान जाएगा, मान जाएगा।
Service by court tribunal to any person, functions performed by MP, MLAs, member of panchayat, इसमें और भी नाम लिखे हुए हैं, president, vice vice president, governor, जिनकी भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, टेक्निकली वो सर्विस दे रहे हैं सरकार को, उनकी नौकरी उसको नहीं माना जाता, बट उस पे उसको supply ऑफ सर्विस, उसको supply माना ही नहीं जा रहा। स्केड्यूल थ्री में लिखा हुआ है ना, जाते हुए इंसान से पैसा नहीं लिया जा रहा, service of funeral, burial, crematorium etcetera. Sale of land and sale of building. अब मैं लैंड और बिल्डिंग की पूरी बात कर रहा हूं।
क्या लैंड, सिर्फ लैंड की बात कर लेते हैं, क्या लैंड गुड्स है?
No sir.
No sir.
क्या सर्विस है? है, है, क्योंकि सर्विस की डेफिनेशन थी एनीथिंग अदर देन गुड्स। याद करो हमने क्लास में भी एनालिसिस करा हुआ, याद आ रहा है क्या? ए सर्विस की डेफिनेशन क्या है बेटा? अदर देन गुड्स। सब बच्चों को आवाज आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
तो अगर
Sir but वहाँ पर भी तो हमने लैंड को मतलब मना करा था ना।
हाँ सर, लैंड एक्सक्लूड कर दिया था शायद उसमें।
नहीं, गुड्स, गुड्स, गुड्स से बाहर करा था मैंने, गुड्स को बाहर करा था, पर सर्विस अगर मैं
नहीं सर, सर्विस में भी करा था।
कहा नहीं, आप, आप डेफिनेशन चेक कर लो, मैंने वहाँ पे कैसे लिखवाया था मैं वो बताता हूँ। टेक्निकली मैंने बस ये बोला था लैंड का एल लिख के मैंने उसको क्रॉस करा था कि उसको supply नहीं माना जाएगा। आप डेफिनेशन में देखोगे कहीं लैंड बाहर नहीं हो रहा है, लैंड इज सर्विस। लेकिन अगर मैं लैंड को बेचता हूँ तो उसको supply नहीं माना जा रहा है बेटा, और अगर मैं बिल्डिंग बेचता हूँ तो उसको supply नहीं माना जा रहा है। पर आप ये कह सकते हो कि लैंड सर्विस है, बिल्डिंग भी सर्विस है, if I go by the definition. लेकिन वो ये कह रहा है subject to para five B of schedule 2। याद है इसमें कुछ कंसिडरेशन धीरे धीरे मिलेगी तो वो बाहर नहीं कर रहा मैं।
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, तो अब अगर मैं तुम्हें एज इट इज अपना घर बेचूं तो ये गुड्स तो नहीं है, पर ये सर्विस तो है। पर फिर स्केड्यूल 3 में ये लिख दिया गया, इसलिए ये supply नहीं। आपको समझ आया पूरा process?
Yes, sir.
Last point, actionable claims. Actionable claims होता है बेटा अगर कोई डॉक्यूमेंट है जो राइट देता तो मैं, जैसे bill receivable, bills payable, lottery tickets, आप कहीं जाते हो लकी ड्रॉ। मैं एक बात बताओ, क्लास के अंदर तुमको एक चिट दूँ, एक कोई भी नंबर लिख लो, फिर मैंने बोला जिसका भी मैं नाम लूँगा, जिसका भी नंबर बोलूँगा वो 10 लाख रुपए जीतता है। मुझे बताओ, मैंने किसी का नंबर बोला और आप जीत गए वो, तो क्या उसका क्लेम नहीं बन गया आपका? तो एक डॉक्यूमेंट के बेसिस पे एक्शन ले सकते हो आप।
Yes sir.
लेकिन अच्छा, तो स्केड्यूल 3 में, अच्छा एक्शनेबल क्लेम गुड्स है कि सर्विस है? आ, वैसे स्टार्टिंग से सोचते हैं
गुड्स है।
गुड्स, लेकिन स्केड्यूल 3 में एक्शनेबल क्लेम्स को बाहर कर दिया, लेकिन किसको बाहर नहीं करा?
गुड्स है सर।
Other than lottery, betting and gambling. तो बेसिकली एक्शनेबल क्लेम्स सिर्फ और सिर्फ तीन हो गए जिसके ऊपर GST है। इसके अलावा एक्शनेबल क्लेम्स के ऊपर GST नहीं है क्योंकि वो स्केड्यूल थ्री में आ गए और उनको supply बोला ही नहीं जा रहा, लेकिन लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग को बोला जा रहा है। मुझे बताइए क्या आपको क्लियर है यहाँ तक?
क्लियर है सर।
तो सर ये सारी की सारी बातें मैंने कर ली है। इसके बाद ना एक चीज मैंने लिखी नहीं है, non supplies as per circular, इसकी बात मैं बोल देता हूं आपको, सॉरी एज पर क्लैरिफिकेशन। इसमें क्या होता था, इंटरस्टेट मूवमेंट ऑफ ट्रक, अगर एक ट्रक एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा रहा है तो सरकार, लोगों का डाउट ये आ गया कि मेरा इधर वेयर हाउस है, उधर भी वेयर हाउस है, दिल्ली के वेयर हाउस से यूपी के वेयर हाउस में जा रहा हूं मैं, तो एक ट्रक जा रहा है, तो ये सेल तो नहीं हो रही पर ये ट्रांसफर है, तो supply की डेफिनेशन हो सकता है मीटअप हो जाए। तो क्लैरिफिकेशन ये दी गई कि बेसिकली अगर inter state movement of conveyance होता, कन्वेंस बोले तो truck, buses, ships, planes, trains, अगर ये इंटर स्टेट मूवमेंट हो रही है तो क्या इसको supply बोला जाएगा? नहीं बोला जाएगा। बट अगर ये मूवमेंट हो रही है फॉर मेकिंग फर्दर supply, इस ट्रक को ही बेचने के लिए हो रही है, तो उसको supply बोल दिया जाएगा। इसके बाद एक और था कि interstate movement of moulds, dies, jigs, थोड़ा रिफ्रैक्टरीज, क्रेन्स, ठीक है। तो बेसिकली ये एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा रहे हैं। मान लो मेरे को ना एक यूपी में प्लांट है, उसको ठीक करना है और मैं अपने साथ ये मोल्ड्स, डाइस, जिग्स लेके जा रहा हूं ताकि मैं उससे नट कस सकूं, ये कस सकूं। तो जो मोल्ड्स, डाइस, जिग्स जा रहे हैं, क्या इसको मैं ये मान लूं कि ये supply है? नहीं। लेकिन अगर ये इसलिए जा रहे हैं to make further, to make supply of these items, तो उसको supply बोला जाएगा। और अगर, हाँ ठीक है, और अगर सपोज करो मैं कुछ भी रिपेयर वर्क के लिए लेके जा रहा हूं, तो जितना भी रिपेयर वाला अमाउंट होता है उसको supply बोल दिया जाता है। मुझे बताइए क्या यहां तक क्लियर है?
सर, बट अभी तो आपने मना करा था,
क्लियर है सर।
हाँ जी,
रिपेयर वाला अमाउंट तो आपने मना करा था ना।
नहीं, रिपेयर वाले में जाता है, अगर कुछ भी रिपेयर की वैल्यू है ना, ठीक है, तो बेसिकली अगर मैं यहाँ से अपने गुड्स को भेज रहा हूं और मैं इसलिए भेज रहा हूं कि भाई इनको रिपेयर कर दे, तो जितना रिपेयर की वैल्यू supply माना जाता है।
और अगर मोल्ड जाते हैं तो उनको नहीं माना जाएगा।
सर थोड़ा फिर से बता दो ये वाला।
हाँ जी,
सर।
अगर मोल्ड जाते हैं तो उनको नहीं माना जाएगा।
अगर जाते,
मोल्ड जा रहे हैं, मोल्ड।
हाँ हाँ हाँ, तो नहीं माना जाता। बस वो एक थ्योरेटिकली लिखा हुआ है, बट रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए जा रहा है, आपको सिर्फ इतना लेके चलना है। एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा रहे हैं, कन्वेंस जा रहे हैं, मूल डाइस जिग्स जा रहे हैं, supply नहीं है। लेकिन अगर वो फर्दर supply के लिए जा रहे हैं तो वो supply है, और रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए जा रहे हैं तो भी उसको to the extent of repair maintenance कुछ भी चार्ज हो रहा है उस अमाउंट तक supply माना जाता है। क्लियर है जी?
यस
तो सर ये आपका सारा का सारा supply की बातें हो गई हैं। मुझे बताइए।
सर एक पॉइंट वो भी था ना सर जिसमें क्या नाम है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट पब्लिक उसमें एंगेज होते हैं कुछ रोड्स ब्रिक्स बनाने के लिए, तो वो भी supply नहीं मानते।
हाँ जी, एक बार फिर से बोलियो।
सर जिसमें स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट इंगेज होते हैं मतलब रोड ब्रिक्स या फिर ऐसी चीजें बनाने के लिए, तो वो भी supply नहीं मानते हैं।
ऐसा किधर लिखा हुआ है? हम्म, नहीं ऐसा नहीं है कुछ, एक बार ऐसे दिखा दियो कुछ, मेरे दिमाग में तो नहीं है ऐसा कुछ अभी।
ठीक है सर।
हाँ हाँ जी, मुझे बताइए यहाँ तक क्लियर है?